नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
आइए हम अब यहाँ पे कुछ प्रश्न हल कर लेते हैं जो कि अभी हमने कोण और चाप से संबंधित प्रमेय पढ़ी उन पे आधारित। तो अगर मैं प्रमेय को एक बार फिर से दोहरा दूँ तो एक चाप द्वारा केंद्र पर अंतरित कोण वृत्त के शेष भाग के किसी बिंदु पर अंतरित कोण का दुगना होता है, जैसे आधारित है इस पे प्रश्न एक। तो अगर मैं x का मान निकालूं तो x जो है वो इसी चाप द्वारा बनाया गया एक कोण है केंद्र पे, तो इस चाप द्वारा बनाया गया कोई और कोण जो कि इस वृत्त के किसी और शेष भाग पे होगा तो उसका दुगना हो जाएगा x, यानी कि x का मान छप्पन हो जाएगा। तो इसी प्रमेय का प्रयोग करके आप दूसरा भाग भी कर सकते हैं। तो x का इसमें मान जो है वो इकतीस का दुगना हो जाएगा, यानी कि बासठ हो जाएगा। फिर अगर हम c भाग पे चलें तो x का मान कितना हो जाएगा, 210 का आधा हो जाएगा, क्योंकि जो ये चाप, ये दीर्घ चाप आप देख रहे हैं, इसके द्वारा बनाया गया केंद्र पे कोण 210 है, तो इसी द्वारा बनाया गया जो, जो कोण हमारे पास किस वृत्त के किसी भी अन्य शेष भाग पर होगा वो आधा हो जाएगा, यानी कि 210 का आधा 105। इसके बाद देखिए मैंने एक और प्रमेय आपको ये बताई थी कि अगर हम अर्धवृत्त में कोई भी एक कोण लेंगे तो वो कैसा होगा, समकोण होगा, मतलब कि अर्धवृत्त का कोण समकोण होता है। तो यहाँ पे ये कोण जो है हमें 90 डिग्री पता चल गया, इसकी वजह से ये जो त्रिभुज है वो समकोण त्रिभुज हो गया, और हमको मालूम है कि समकोण त्रिभुज के जो न्यून कोण है उनका योगफल 90 डिग्री होता है। तो इस तरह से हमारे पास x का मान जो है वो 55 डिग्री आ जाएगा। अब देखिए इस ही प्रमेय के आधार पर ये प्रश्न भी आपको दिया गया और उसमें आपके सामने ये दो निशान बना दिए गए। इन दोनों निशान का क्या मतलब होगा कि ये दोनों भुजाएँ जो है बराबर हैं, इस वजह से ये त्रिभुज जो है वो समद्विबाहु त्रिभुज हो गया और समद्विबाहु त्रिभुज के बराबर भुजाओं के सम्मुख जो कोण होते हैं वो बराबर होते हैं, यानी कि ये दोनों एक्स एक्स हो गए और ये नब्बे डिग्री हो गया, यानी कि दो एक्स बराबर नब्बे डिग्री हो जाएगा और इससे हमें एक्स का मान पैंतालीस मिल जाएगा। इसी प्रकार से आप इस वाले अगर चित्र में देखें तो ये तीन निशान बने हैं, यानी कि ये एक समबाहु त्रिभुज है और समबाहु त्रिभुज के तीनों कोण जो हैं वो साठ साठ डिग्री होते हैं। और फिर से हमें इस चाप द्वारा जो कोण मिला यहाँ पे केंद्र पे वो साठ डिग्री है तो x कितना हो जाएगा? साठ का आधा यानी कि तीस। अब अगर हम इसमें देखें तो निशान नहीं बने हैं, मगर हम कह सकते हैं कि दोनों त्रिज्याएँ समान हैं तो ये x है तो ये भी x होगा और ये वाला कोण हम निकाल लेंगे तीस का दुगना यानी कि साठ तो ये दोनों x भी साठ साठ ही आ जाएँगे। फिर से अगर ये सत्तर है तो ये सत्तर का आधा यानी कि पैंतीस और ये इसका रैखिक युग्म बनाने वाला एक कोण यानी कि एक सौ अस्सी माइनस पैंतीस यानी कि एक सौ पैंतालीस। तो इस प्रकार से हमने प्रमेय का प्रयोग करके ये सारे ही प्रश्न कर लिए। इसी तरह से मेरे पास कुछ और प्रश्न हैं यहाँ पे जो भी आपके पास इन्हीं दिए गई जो प्रमेय है उन पे ही आधारित हैं और इन सारे प्रश्नों को आप अभ्यास की तरह हल करें।